14.9 को एक सुबह सुबह हमें जानकारी मिलती है कि एक ट्रक जो सिरीनिकल की तर्स जा रहा था उसका एक्सीडेंट पंथियाल के पास हो चुका है तो उसी वक्त मैंने SHO को कहा कि फॉर्ण मौके पे पहुंचो SHO मौके पे पहुंचा और उसको उसने बताया कि ट्रक का एक्सीडेंट हुआ है लेकिन मैं नीचे पहुंच नहीं पाता हूँ क्यूंकर बहुत ही डिफिकल्ट टरेन था उसके बाद SDRF की टीम और लोकल जो हमारी QRT हैं सिविलिन्स की उन टीमों को बलाया गया रसा डाला गया और रसे की मदद से कुछ लोग सिविलिन्स, SDRF और पुलीस के लोग नीचे पहुंचे तो हमारा पहला प्रियास था कि ड्राइवर को बारे में लोकेट किया जाए ड्राइवर को लोकेट करके उसकी जान बचाई जाए तो हम सर्प्राइज हुए कि वहां पर ना कोई blood strength थे और नहीं कोईила गारी के अंदर हमें मिला हमने रीस दुबारा से इसको research कर वाया कि दुबारा इसको तलाश करो हमें ड्राइवर मिले किसी भी हालत में तो ड्राइवर नहीं मिला और वहां से फोटोग्राफी उसी वक्त आ गई कि कुछ ड्राइफ रूट के डब्बे उसमें थे दो चार पांच डब्बे इससे जादा नहीं थे इसके लावब वो बताते हैं जिसमें कुछ चीज नहीं था क्रीटा घ्रममें की तौफ कि ढश्यारी अवा कि यह कैसे है कैसे हुसकता का के सभी कोई नहीं है विन Off फ्रूट नहीं है फिर हमने फृदर इंवस्टीगेशन की और मालूम किया कि इसका और कौन है राइबर सबस्किंख और फाइनले हम 19 को जाके कहीं द्राइबर कुणके बाए वंति पूरा चला गया था 19 को अमने ड्राइवर को रेस्ट किया और तब जाके कहानी खुली और पता लगा कि ड्राइवर ने ट्रक जो है वो खाली ट्रक को नीचे फैंक दिया है और पता लगा कि मालिक ने 14 को ट्रक लोड जम्मू से होता है और अपने नगरोटा के पास में इसकी पल्टी होती है और एक दूसरे ट्रक में हो जाती है और उस ट्रक में ड्राइव रूट डालके रजोरी चला जाता है और ये ट्रक यहां आके एक ड्रामाई इंदाज में नीचे उसका एक्सिदेंट कर दिया जाता है हमने ट्रक ड्राइवर के मालिक को भी एरेस्ट कर लिया और वो दूसरा ट जो इस material को लेके रियासी उदुम पर पहुंचा था और उसके बाद में वो गजोरी पहुंचा था उसको भी एरेस्ट कर लिया है और इन सभी एरेस्ट के साथ साथ एक और बंदा था जिसका नाम महमद अयाज है सानब महमद अबजल यह तुली चसाना का रहने वाला है यह इनके बीच में इंट्रमेडियेट का काम करता था इसको भी एरेस्ट किया है जो अभी हमारे पास चार एरेस्ट हैं उसमें महमद अब्दुल्ला जो गाड़ी का ड्राइवर है इबरार एली जिसकी गाड़ी में प पिर्मेडियेट बंदा है वह महमद त्याजयमन है यह वी तुली चसाना करेंवाद है हमने जो भी रिकावरी ती इस ट्रक में वांपने का डिजोरी से कर लिए4 ती चुकि मैं मेटीरियल इनमेट्र में डोकान में छुपाते रखा था उसको हम ने रिकावर कर लिया और उ और material हमने पूरा recover कर लिया है अभी हम इसको match कर रहे हैं और जैसे ही आगे इसकी जो कारवाईयां legal होती है वो legal कारवाईयां होंगी और इस type के हम चाहते हैं कि इस type के दुबारा काम न हो इसलिए हम चाहते हैं मजीद मुनफरिद और दिल्टरस्ट वीडियो के लिए हमारी यूट्यूब चैनल ज़रूर सबस्क्राइब करें